देवी मा के जो भक्त अश्टमी को कन्या पूजन करते हैं उनके लिए पंचांग में अलग समय का विधान बताया गया है और नौमी को कन्या पूजन करने वालों के लिए अलग समय का विधान है धार्मिक गरंतों में अश्टमी और नौमी का पुजन किजिन करना स्रेष्ट होगा इसकी अधिक जानकारी लोकल 18 को देते हुए हरद्वार के विद्वान जो 35 स्रेधर सास्त्री पताते हैं कि हिंदु धरम में उदिया तिति को सर्वस्रेष्ट बताया गया है जदि किसी पर सात्रों की सुर्वात तीन अक्तूबर से होगी इस बार नौमी युक्त दस्मी का संयोग आ रहा है इसको लेकर क्या कहते हैं हरिद्वार के जोतिसी सुनिए सर्व मंगल मांगले सीवे सर्वार साजिगे सरण्य त्रिम्ग के गोरी नाराइनी अमोस्तुपे अब गी बार तीन अक्तूबर गुरुवार एवं हस्त नक्सत को परतिवदा से नवरात प्राणव हो रहे हैं अब विशेज बात जो बताने की है जब नवरात ने जो पूर कुछ बंदाना चाहते हैं अश्टमी तिथी 11 तारिक को उद्या तिखी के लुप में है और उस दिन अश्टमी तिखी लगभग 11 वजे तक होगी इस समय में अश्टमी तिखी में जो कन्या पोजन एवं वरत उत्वास को भी कर रहे हैं उसमें कन्याओं को का पोजन करें औ अपने अश्टमी की कारिये को स्रदावक्ति से संपन करें तत्वस्चार उसके बाद नौमि तिखी प्रारणव हो रही है और यह अश्टमी विद्धा नौमी भी है और अगले दिन दस बज़िकर 57 मिनट तक नौमी तिखी रहेगी और नौमी की दिन प्राद्यकाल जो तारीक को होगी और इसका समय तक नोमी की पूजा करने वाले और कन्याग करते हैं और तक सभी परिवार वाले भर्त भी रहते हैं तो उस समय तक कन्याओं का फूजन करें उनको पुझनाग विधान से करें और kev MR लेना इसमें पूर्ण कर लेना है इसमें हमारे सास्त्रों में इसमें बेजास्त्रों का समय समय है यह सब्सक्राइब अपने कालिये को पूर्ड कर ले और संपूर्ड मा भगवती आसी वाद को प्राइब